हलो दोस्तों मैं फिर हाजिर हूँ आपके लिए आज एक नया वीडियो रिव्यू लेकर पिछली वीडियो रिव्यू में हमने आपको बजट स्मार्टफोन रेंज के बारे में बताया था मुबाइल फोन आज एक स्टेटस सिंबल बन चुके हैं इसे हम सब जानते हैं Microsoft Lumia 950 XL में पावरफुल कैमरा और एक अच्छा हार्डवेर दिया गया है लेकिन इसकी बॉडि क्वाल्टी एक मिड रेंज स्मार्टफोन से ज़्यादा नहीं लगती अब अगर आप लगबग 50,000 रुपए किसी स्मार्टफोन पर खर्च कर रहे हैं तो उसकी पॉडि क्वाल्टी भी उसी के हिसाफ से होनी चाहिए Lumia 950 XL में पॉली कॉर्मिनेट बॉडि दी गई है हालागी फोन की मोटाई जादा नहीं है इसकी वज़े से डिजाइन के मामले में दूसरे स्मार्टफोन को टक कर देता नजर आता है Microsoft Lumia 950 XL और Lumia 950 में एक ही रेजूलिशन की स्क्रीन दी गई है XL में 5.7 इंच का M.O.L. डिस्प्रेय लगा हुआ है जो 518 पिक्सल पर इंच सपोर्ट करता है स्क्रीन की क्वालिटी आपको पसंद आएगी जिसमें रेड ब्लैक कलर का अच्छा कंबिनेशन मिलेगा साथ में बहतर व्यू एंगिल, फोटो और वीडियो देखने के एक्स्पिरियंस को और बहतर बनाते हैं लेकिन तेज रोश्री में फोन की स्क्रीन देखना थोड़ा आपको मुश्किल पढ़ सकता है Microsoft ने Lumia 950 XL को एक पावरफुल स्मार्टफोन के रूप में उता रहा है इसके लिए इसमें आठ कोर वाला Snapdragon 810 प्रोसेसर के साथ 3GB की RAM दी गई है इसका कम्बिनेशन ना सिर मोबाइल एप्स को स्मूदली रंद करने में मदद करता है बलकि फोन को यूज करने पर हमने पाया कि इसमें कोई हीटिंग इशू भी नहीं है जबकि Snapdragon 810 से लैस ज्यादा तर स्मार्टफोन में हीटिंग से जूरी शिकायतें सुनने को मिलती रही है Microsoft ने फोन में powerful hardware के अलावा powerful camera भी दिया है Lumia 950 XL में 20MP का pure view camera लगा हुआ है जिसके नीचे triple lid flash आपको मिलेगा Selfie lovers के लिए फोन में 5MP का secondary camera लगा हुआ है जिसमें wide angle की selfie बड़े आराम से ली जा सकती है यानि बड़े बड़े group की selfie लेने के लिए आपको दूर खड़े होने की ज़रूरत नहीं फोन में 4K resolution की video recording की जा सकती है इसकी मदद से बड़ी screen में आप अपने phone से लिए गए video आराम से देख सकते हैं Microsoft का नया Lumia 950 XL कैमरे के मामले में आपको निराश नहीं करेगा इसमें 20MP का camera दिया गया है साथ में काल जैसे lens की वज़े से इसकी picture quality दूसरे smartphone से ज़्यादा बेटर है यानि अगर आप 20MP के दूसरे smartphone पर नज़र डालेंगे तो उससे बेटर आपको इसमें picture quality मिलेगी इसके लावा इसमें Quad HD screen दी गई है Lumia 950 XL में Windows 10 operating system दिया गया है जिसमें आपको एक नया update भी मिलेगा Windows phones की screen में live tiles एक अच्छा लूग देती है लेकिन इस phone में कुछ भी करने से पहले Microsoft account में लॉग इन करना थोड़ा मुश्किल भरा है हाला कि कभी-कभी maps और कुछ apps open होने में दिक्कत करती है बैटरी के मामले में Lumia 950 XL आपको निराश नहीं करेगा इसमें 3340 mAh की बैटरी लगी हुई है कमपनी के मुताबिक Wi-Fi connectivity पर phone में 11 घंटों का web browsing की जा सकती है लेकिन इसके अलावा अगर आप देर तक phone में बात करते हैं तो Lumia 950 XL में 25 घंटे तक का talk time आपको मिलेगा Microsoft Lumia 950 XL का review तो आपने देख लिया लेकिन इसका एक और खास feature है जिसके बारे में मैंने शुरुआत में आपको बताया था वो यह कि इस phone को एक PC की तरह भी यूज़ कर सकते हैं यानि ये phone laptop को replace कर सकता है तो चलिए देखते हैं आखिर इस phone को कैसे यूज़ करेंगे और इसके लिए आपको कौन कौन सी चीज़ों की जुरूत पड़ेगी तो ये थी वो सारी accessories जिनकी बतस से आप इस phone को एक PC की तरह यूज़ कर सकते हैं चलिए connect करते हैं फिर लूमिया 950 XL को TV से या फिर कुछी भी बड़ी स्क्रीन से और देखते हैं इसका कैसा experience आपको मिलता है यहाँ पर मेरे पास ये display dock है जिसमें मैं जो दूसीर से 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 connect करूँगा जिससे हमारा ये phone इस बड़ी स्क्रीन में भी एक PC की तरह काम करेगा तो सबसे पहले मैं power cable connect करता हूँ जो ये option दिया गया है connect करते ही आपके यहाँ पर light जल जाएगी तो आपको यह पता चल जाएगा है इसमें power आ चुकी है इसके बाद SDI में cable connect करूँगा जो अलड़ी हमाई दूसरी तरफ से टीविम connect है इसको यहाँ पर connect करने के बाद यहाँ पर आप चाहें तो अपना wired keyboard या mouse connect कर सकते हैं हमाई पास यहाँ पर wireless mouse है तो wireless mouse के लिए मैं यहाँ पर connect करूँगा फोन की स्क्रीन में आपके देखेंगे यहाँ पर continuum लिखा हुआ रहा है और यह स्क्रीन आपकी एक touchpad की तरह काम कर रही है देखिए कुछ apps हैं जो इस continuum feature की मदद से आप इस बड़ी स्क्रीन में यह नहीं उज़ कर सकते हैं जैसे ही आप साइट पर क्लिक करेंगे आपको दिखेंगी कुछ apps डार्क हैं इसका मतलब यह apps बड़ी स्क्रीन में आप नहीं चला सकते हैं हाला कि Microsoft इन apps पर वर्क कर रही है देखते हैं कब तक यह apps भी आपको कॉंटेनम फीचर में मिल सकते हैं सो इस टाइम मैं Microsoft Lumia 940 XL के secondary camera के और देख के बात कर रहा हूं यह हमारा phone direct connect है हमारा display dock की मतलब से आप देख सकते हैं कोई भी इसमें camera भी phone का camera भी आप यूज कर सकते हैं कोई खास camera feature यूज करना चाहते हैं चलिए एक बार नज़र डाल लेते हैं Nokia Lumia 950 XL के सारे feature नो पर phone में आपको 5.7 inch का MOL display मिलेगा 518 pixel resolution दिया गया है विंडो 10 operating system है 2 GHz का octa core processor लगा हुआ है 3 GB की RAM दी गई है 32 GB की internal memory मिलेगी dual nano sim support है 3340 mAh की lithium-ion battery लगी हुई है 2 G में आपको इस phone में 25 hours का talk time मिलेगा और 3 G में आपको 19 hours का talk time मिलेगा Lumia 950 XL में company 1 year की warranty दे रही है साथ ही box accessories पर आपको 6 महिने की warranty मिलेगी अगर आप Microsoft Lumia 950 XL का complete package देखें जिसमें आपका display dog भी शामिल है जिसकी मदद से से आप एक PC में convert कर सकते हैं तो ये phone आपको पसंद आएगा और अगर आप Windows user है और अगर आपको Windows services की जुरूत पढ़ती ही है और phone 49,399 रुपए खर्च करने के लिए तैयार है तो आप ये phone खरीच सकते हैं तो ये था हमारा आज का Microsoft Lumia 950 XL review अगर आपको ये review पसंद आयो हो तो हमें like करें सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहें HindiGizbot.com मैं रहूल सुचन फिल लेके आऊंग आपके लिए कुछ नए mobile review